हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आप सभी के पसंद यूट्यूब चैनल Rai Education. उनहत्तर हज़ार भर्ती सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा जो 2019 में हुई थी, उससे संबंधित ढेर सारे प्रश्न आप लोगों के पर्टिकुलर एक टॉपिक पर आ रहे थे। हालांकि कल मैंने लाइव सेशन लिया और उसमें मैंने सारी चीज़ें क्लेरिफाई की, फिर भी वो प्रश्न आन कम होने का नाम नहीं ले रहे हैं, क्योंकि आपके होगी मंशा सबकी है और लास्ट टाइम में कोई पिन पॉइंटेड चीज़ की गलती की वजह से आपको काउंसलिंग प्रक्रिया में बाधित ना किया जाना पड़े, या कई ढेर सारी चीज़ें, या कई लोग लोगों को नहीं पता है सारी चीज़ें और आपको थोड़ा सा परेशानी का सामना करना पड़ रहा है उन सारी वीडियोस को, उन सारी चीज़ों को देखने के बाद। तो इस वीडियो के माध्यम से आपको सारी चीज़ें क्लेरिफाई हो जाएंगी और जो PNP का वैलिडेट चीज़ है मैं वहीं बताऊंगा। और आप सभी को एक बार पूर्व में आगाह मैंने किया था, जब अड़सठ हज़ार पाँच सौ की काउंसलिंग सारी चीज़ें हो रही थी, उस समय भी मैंने वीडियो में बताया था। तो आज मैंने पूरा डिटेल वीडियो पुराना अपना निकाला, सारे न्यूज़पेपर चीज़ को निकाला, सारी चीज़ें मैंने क्लेरिफाई की। फिर PNP के द्वारा जो डॉक्यूमेंट प्रोवाइड किया गया है उसको भी दिखाऊंगा यहाँ पर। तो परेशान बिल्कुल मत होइए, क्योंकि आप बिल्कुल सही जगह पर हैं। Rai Educational चैनल हमेशा आपके लिए ही कार्य करता आया है और वैलिड चीज़ें करता है। अगर मुझे नहीं पता है कोई चीज़ें तो मैं सीधे बोल रहा हूँ मुझे नहीं पता, आप किसी योग्य अभ्यर्थी से या किसी योग्य सज्जन से पूछ लीजिए। लेकिन जब मुझे चीज़ें पता रहती हैं तो उसको मैं एकदम सॉलिड सॉलिडिफाई करने की पूरी कोशिश करता हूँ। अब तो वीडियो शुरू करूँ उससे पूरा आप सभी से निवेदन कि लाइक और शेयर ये मैं आप पर छोड़ता हूँ, लेकिन मेरी मेहनत के मुताबिक आप लोग मुझे अपना प्यार नहीं देते हैं, सीधी बात कहूँगा। क्योंकि जितनी मेहनत मैं करता हूँ, लोगों का क्रियाकलाप है, देख देख कर ढेर सारी चीज़ें उन तक पहुंचाते हैं वो लोग अपनी, क्योंकि बहुत लोग जितने भी इस यूट्यूब चैनल पर लोग हैं, यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर हैं, सभी लोग कहीं ना कहीं चीज़ें सोर्सेज इकट्ठा करते हैं हमारे द्वारा। तो कहीं ना कहीं जो सॉलिड चीज़ें हैं, आप सॉलिड जगह पर जुड़े हुए हैं तो उसका आप आदर ज़रूर करिएगा, इतना आपसे निवेदन है। और इस एक वीडियो को, क्योंकि इस प्रश्न का सबसे ज़्यादा प्रश्न उठाया गया है, ठीक है ना, ये प्रश्न कहीं नहीं आंसर मिल रहा है, इस प्रश्न का उत्तर इस वीडियो में मिलेगा, ठीक है। तो वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा, मैं एक ही बात कहूँगा, शेयर करना मत भूलिएगा, ताकि आपकी अगर मदद हुई है तो उस अगले अभ्यर्थी की भी मदद होनी चाहिए, ये आपका कर्तव्य करता है। मेरा जो कर्तव्य था मैंने वीडियो बना दिया। अब आते हैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों पर। मोबाइल मोबाइल नंबर बदलने वाला फॉर्म क्या है, कहाँ से प्राप्त होगा, होगा कि नहीं होगा, काउंसलिंग में दिक्कत तो नहीं आ जाएगी, मोबाइल नंबर खो गया है, मोबाइल नंबर बंद हो गया, मोबाइल नंबर दूसरे को दे दिया गया है, या मोबाइल नंबर संबंधित जो भी प्रश्न हैं इस वीडियो से वो सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे, पूरी उम्मीद है मेरी, ठीक है। और PNP से जो भी खुशखबरी है उसके पर भी चर्चा करेंगे, कब कैसे क्या क्रियाकलाप करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को, और वीडियो को शेयर पुनः बोल दे रहा हूँ, शेयर करिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं, एक एक चीज़ों को समझते हैं।
तो उसी के रिगार्डिंग मैंने ये ढेर सारी चीज़ों को पूरा पीडीएफ में कन्वर्ट कर दिया है। सबसे पहली चीज़ जो मैंने आप लोगों को उस समय बताई थी, जब अड़सठ हज़ार पाँच सौ भर्ती प्रक्रिया आपकी शुरू हुई थी, जब इकतालीस हज़ार पाँच सौ छप्पन लोग सफल हुए थे, है ना, तो पहले दिन ही ओटीपी नंबर के लिए अभ्यर्थी सबसे ज़्यादा परेशान थे, सबसे ज़्यादा। और इसको मैंने अपने चैनल पर दिखाया था, वहीं से मैंने स्क्रीनशॉट दोबारा ये पेपर लिया है ताकि मैं आपको फुल ऑथेंटिकेटेड चीज़ें प्रोवाइड कर पाऊँ, ठीक है। तो इसमें क्या लिखा था कि बेसिक शिक्षा परिषद के स्कूलों में इकतालीस हज़ार पाँच सौ छप्पन पदों पर नियुक्त पाने के लिए ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया शुरू हो चुकी थी और न खुलने पर ओटीपी यानी कि वन टाइम पासवर्ड न आने से अभ्यर्थी परेशान थे और एसआईसी के अनुसार एक साथ कई हिट होने से समस्या आ रही थी, वो हो गया, ठीक है। इंपॉर्टेंट बात इसमें जो मैंने आप लोगों को बताई थी वो ये थी क्या कि मोबाइल नंबर को बदलने के लिए आपको शपथ पत्र देना होगा। ये मैंने पूरा स्पष्ट कई बार वीडियो में, अगर कल भी मैंने बोला, इसके पहले भी वीडियो में लगातार बोला है, लेकिन कई लोग आप लोगों को ये परेशान करते आए थे कि ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। तो जो ट्रू चीज़ें हैं, जो ऑथेंटिकेट चीज़ें हैं, वही आप तक पहुंचाई जाएंगी। तो यहाँ पे देखिए क्या लिखा था, मोबाइल नंबर के लिए आपको शपथ पत्र देना होगा। लिखित परीक्षा में सफल कई अभ्यर्थियों ने बेसिक शिक्षा परिषद सचिव से अनुरोध किया कि उनका मोबाइल नंबर बदल गया है, ऐसे में आवेदन करने में परेशानी हो रही है। इसके लिए परिषद सचिव ने अभ्यर्थियों का शपथ पत्र का प्रारूप जारी किया है। कौन सा प्रारूप जारी किया है जिसको मैं लेकर आया हूँ PNP से, वो मैं आपके समक्ष दिखाऊंगा, परेशान बिल्कुल मत होइए। उसमें नाम, पिता का नाम, निवास कहाँ का है आपका, आपका अनुक्रमांक क्या था इस भर्ती परीक्षा का, यानी उनहत्तर हज़ार की बात कर रहे हैं तो उनहत्तर हज़ार भर्ती का रोल नंबर, पुराना व नया मोबाइल नंबर, यानी पुराना भी लिखना होगा कि पुराना नंबर कौन सा था, अब नया कौन सा है, और ये मैं बहुत पहले आपको बता चुका था। इसके अलावा अभ्यर्थी को खुद का पहचान पत्र, आधार को भी पहचान पत्र आपका, जैसे आधार है, पैन कार्ड है, पासपोर्ट है, वोटर आईडी है, कोई भी एक साक्ष्य देना होगा। और पूर्व में भरे गए जो आवेदन पत्र आपने जो भरा था उसको वैलिडेट करने के लिए कि हाँ आप ही हैं ये चीज़, आपका आवेदन पत्र का एक प्रिंट आपको वहाँ पे समक्ष प्रदर्शित करना पड़ेगा, ठीक है ना। और अगर इसके अलावा आपको किसी चीज़ की परेशानी है, जैसे ये तो मोबाइल नंबर का हो गया, और इसी में मैं आपको बता दूं कि सूचना बदलने की भी मांग की जा रही थी, उसके लिए भी आवेदन कर, आवेदन करते समय, जैसे भर्ती में अभ्यर्थियों ने परिषद सचिव से लिखित परीक्षा के दौरान दी गई शैक्षिक सूचनाओं बदलने के लिए मौका देने का गुहार लगाई थी। उनका कहना है कि कई अभ्यर्थियों ने अंक, अनुक्रमांक, बोर्ड, प्राप्तांक, पूर्णांक आदि भरने में गलती की है। वेबसाइट पर अभी इसमें बदलाव न करने के निर्देश हैं। यदि आवेदन के दौरान ये गलतियां दुरुस्त न हुई तो सैकड़ों का चयन नहीं हो सकेगा, क्योंकि लिखित परीक्षा के दौरान दी गई सूचनाएं और मूल प्रमाण पत्र मेल न खाने पर चयन रुक सकता है। तो ये इसको भी बातचीत करेंगे आने वाले समय में, लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है कि इस पर मैंने सबसे फोकस्ड बात की है, है ना। इस पर भी हम PNP से जो भी चीज़ें होंगी आप लोगों के लिए लगातार प्रयास रहते हैं, तो इस पर भी हम डिटेल जानकारी लेंगे। लेकिन मोस्ट प्रोबेबली जो हमने जानकारी ली है ये मोबाइल नंबर के अकॉर्डिंग ली है। और देखेंगे तो ये एक न्यूज़पेपर नहीं, जो तमाम न्यूज़पेपर हैं, जैसे ये देखिए यहाँ पर न्यूज़पेपर, इसमें भी यही बात रखी गई कि मोबाइल नंबर संशोधन का प्रोफार्मा जारी है। और प्रोफार्मा क्या है वो मैं आपको अभी दिखाता हूँ, ठीक है। तो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जब तक आपकी नियुक्ति नहीं मिल हो जाएगी तब तक आपको वीडियोस यहाँ से मिलते रहेंगे और आपके सारे डाउट Rai Educational चैनल से सॉल्व होते रहेंगे। अब आ जाते हैं मेन मुद्दे पर कि प्रोफार्मा है क्या। ध्यान से देख लीजिए, प्रोफार्मा यही है। प्रोफार्मा क्या है ये? मोबाइल नंबर परिवर्तन हेतु अभ्यर्थियों को एक प्रार्थना पत्र तथा स्वयं के पहचान पत्र यानी कि Aadhaar card, PAN card, passport, voter ID card में से कोई एक पूर्व भरे गए आवेदन पत्र की प्रति यानी कि रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो आपका है उसका एक कॉपी तथा अन्य साक्ष्यों के साथ आप स्वयं उपस्थित होकर दस रुपये का नोटरी शपथ पत्र उपलब्ध कराना होगा। और ये उस समय का था जो अड़सठ हज़ार पाँच सौ में सारी चीज़ें हुई हैं। ये सचिव उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद इलाहाबाद। और ये प्रारूप क्या है, प्रारूप मैं अभी आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो ये आपको समझ में आ गया कि मैंने जो आपको बताया था स्पष्ट बात है, सही जानकारी नहीं मिली है। और सही जानकारी इसलिए नहीं मिली है क्योंकि जिन्होंने दिया है उनको सही जानकारी नहीं थी, ठीक है। यहाँ तक बात हो गई। अब आ जाते हैं कि आपको ये दे देना है, ये डिटेल प्रार्थना पत्र आपको अपने से लिखना है और नोटरी एक बनानी, यानी कि एक शपथ पत्र, एक एफिडेविट जिसको हम लोग बोलते हैं, वो उसका प्रारूप क्या रहेगा वो भी मैं इसमें बताऊंगा। उसका प्रारूप, तो आइए उसका भी प्रारूप देख लेते हैं कि उसमें डिटेल में क्या-क्या भरना है। जैसा मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था यहाँ पर, तो यहाँ देखिए, समक्ष सचिव उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद, यहाँ पे अब प्रयागराज हो जाएगा, पिछली बार का था ये। इसमें देखिए डिटेल क्या है, इसको देख लेते हैं। हाँ, ये आपका शपथ पत्र होगा। शपथ पत्र में क्या मेंशन है, मैं यानी कि आपका नाम, किसके पुत्र यानी अपने पिता का नाम, निवासी, आपका एड्रेस, जनपद और अध्यापक भर्ती परीक्षा हेतु आयोजन लिखित परीक्षा में जिसका अनुक्रमांक यानी कि आपका रोल नंबर है, मैं सम्मिलित होकर उत्तीर्ण हुआ हूँ या हुआ आप हुए हैं। सहायक अध्यापक लिखित परीक्षा के आवेदन पत्र में भरा गया मोबाइल नंबर जो आपने उस समय दिया था, यानी कि आपका पुराना नंबर, यानी कि जो नंबर बंद हो गया है, खो गया है, दूसरे को इश्यू हो गया, वो नंबर पुराना वाला, और संप्रति संचालित नहीं है, उक्त मोबाइल नंबर के स्थान पर मेरा नवीन मोबाइल नंबर जो अब आप, लेकिन एक बात याद रखिएगा, जो नया नंबर है पूरी भर्ती प्रक्रिया के दौरान आपको वो चालू होना चाहिए, नहीं तो दोबारा अब गलती होगी तो इसके आप स्वयं जिम्मेदार होंगे, तब कोई जिम्मेदार नहीं होगा। इस चीज़ को बहुत ध्यान से अपने पिता का नाम, नंबर, किसी साइबर कैफे वाले का नंबर, किसी का नहीं देना है, स्वयं का नंबर दीजिए जो एक्टिवेटेड मोड में हो और जो पूरी भर्ती प्रक्रिया के दौरान चालू रहे काउंसलिंग के दौरान, ठीक है ना। तो आपका नया नंबर अंकित कर उसी मोबाइल नंबर पर ओटीपी भेजने का कष्ट करें। ये शपथ पत्र आपको देना होगा। इसके अलावा आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर जो उनहत्तर हज़ार भर्ती का है उसका एक प्रिंट प्लस अपनी एक आईडी, और प्लस एक प्रार्थना पत्र लिखना होगा जिसमें ये सारी चीज़ों के बारे में जिक्र आपको करना होगा। और ये कहाँ पर होगा? ये PNP प्रयागराज में होगा। आप स्वयं वहाँ पर उपस्थित होकर ये सारी चीज़ें वहाँ पे देंगे, शपथ पत्र वहाँ पहुँचाएंगे, पकड़ाएंगे, आपसे वहाँ पर साइन लिया जाएगा कि हाँ आप ही हैं ये सारी चीज़ें, फिर आपका वो चीज़ संशोधित होगा, नहीं तो आप परेशान होंगे, ठीक है ना। तो ये मेरी तरफ से एक कोशिश रही आप लोगों के लिए रियल एंड ऑथेंटिकेटेड चीज़ें। हाँ हालांकि थोड़ी दौड़ भाग हो जाती है, लेकिन थोड़ा सा इस, इन सारी चीज़ों से दुखी मैं इसलिए रहता हूँ क्योंकि मेरी मेहनत के अनुसार वो फल आप लोग नहीं प्रदान करते हैं, क्योंकि जो भी चीज़ें होती हैं मेहनत के अनुसार आप तक पहुँचाई जाती हैं। आप इसको शेयर ज़रूर कर दिया करिए हर एक उस व्यक्ति के पास जिसको इसकी बहुत ज़रूरत है, क्योंकि पूरे प्रदेश के अभ्यर्थी हैं जिनके मन में ये कहीं ना कहीं प्रश्न उठता होगा जिसका जवाब कहीं नहीं मिलता होगा उनको, कहीं नहीं, डेफिनेटली बता रहा हूँ। क्यों? क्योंकि उसका रीज़न ये है कि इतनी भारी मात्रा में प्रश्न उठना ये संबोधित करता है कि उनको जवाब नहीं मिल रहा है। तो वीडियो आप शेयर करेंगे तो उन तक ये सारी चीज़ें पहुँचेंगे, उनके दिल को तसल्ली होगी कि ऐसा प्रोसेस। और ये कब होगा? ये आपका जब रिजल्ट हो जाएगा उसके बाद ये चीज़ इशू किया जाएगा आपके यहाँ से PNP से कि आकर ये सारी चीज़ें डिटेल करिए, तब उसके बाद काउंसलिंग प्रोसेस स्टार्ट होगी। परेशान बिल्कुल मत होइए इन सारी चीज़ों। आपको समय दो या तीन दिन का मिला था वहाँ पर, उन्हीं दो या तीन दिन के अंतर्गत सबको लगातार आके सारी चीज़ें करनी थी, तो आपको भी मिलेगा, परेशान बिल्कुल नहीं होना है, ठीक है ना। बाकी वीडियो को शेयर करिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको सारी वीडियोस मिलती रहेंगी, जिलावार मेरिट, एक एक डॉक्यूमेंट की वीडियो, एक एक चीज़ें मिलेंगी, कोई वीडियो नहीं छूटने वाली, ठीक है ना। तो परेशान बिल्कुल मत होइएगा और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करते रहिएगा, ठीक है ना। आपका प्यार की ज़रूरत है और व्यक्तिगत जो भी प्रश्नों कमेंट करते रहिएगा, उनके अनुसार आपको वीडियो मिलती रहेगी। Best of luck, thank you so much.